कोरोना वायरस के चलते जो लॉकडाउन हमने भारत में लगाया था उसे धीरे धीरे हम खोलते जा रहे हैं, लेकिन जब तक कोरोना वायरस की vaccine नहीं आ जाती तब तक हमें क्या एहतियात बरतने चाहिए, यही चर्चा हम इस एडिटोरियल में करने वाले हैं। अनटिल vaccine, अनटिल का अनटिल लगाते हैं हम टाइम पीरियड के लिए ना, टाइम की अगर हमें कंडीशन दिखानी हो ना कि तब तक, कि भाई जब तक vaccine नहीं आ जाती कोरोना वायरस की तब तक के लिए, वो बात हम इस एडिटोरियल में करेंगे। Unlock moves should continue to protect the vulnerable. Vulnerable का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर। यहाँ पे कमज़ोर से क्या मतलब है कि ऐसे लोग जो कि बड़ी जल्दी कोरोना वायरस की चपेट में आ सकते हैं, उन्हें कहा गया है वल्नरेबल। अनलॉक मूव्स, मूव्स का मतलब हुआ कदम, अनलॉक का मतलब है कि भाई ये जो कोरोना वायरस को हम, ये जो लॉकडाउन हमने लगाया था ना, इसे धीरे धीरे अनलॉक कर रहे हैं, इसे वापस खोल रहे हैं। तो unlock moves should continue to protect the vulnerable. देखो क्या लिखा हुआ है, द वल्नरेबल। द वल्नरेबल का मतलब हो गया सारे की सारे कमज़ोर लोग, द पुअर सारे की सारे गरीब लोग, द रिच सारे की सारे अमीर लोग। तो अनलॉक मूव्स कि भाई ये जो लॉकडाउन खोलने की जो हमारी प्रक्रिया के तहत जो भी कदम उठा रहे हैं हम, उनमें हमें क्या चाहिए? उनमें चाहिए कि वे कदम जो है इस तरह के होने चाहिए कि वे कमज़ोर से कमज़ोर व्यक्ति जो है, है ना, सारे कमज़ोर व्यक्तियों की रक्षा करें। As the economy shifts gear, कि हम एक और क्या देखते हैं कि हमारी जो अर्थव्यवस्था है, शिफ्ट गियर, क्या मतलब होता है शिफ्ट गियर? शिफ्ट गियर का मतलब होता है परिवर्तन करना, कि भाई अर्थव्यवस्था जो कि बिल्कुल सुस्त पड़ गई थी लॉकडाउन के चलते, हमारी अर्थव्यवस्था जो कि बिल्कुल ठप पड़ गई थी, अब क्या कर रहे हैं हम, अर्थव्यवस्था का गियर चेंज कर रहे हैं ना, यानी कि एक तरीके से धीरे धीरे अर्थव्यवस्था में रिकवर कर, रिकवरी करने के प्रयास हम कर रहे हैं। तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई हम अर्थव्यवस्था को गति देने का प्रयास कर रहे हैं, ऐसे हालातों में हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि समाज का जो सबसे कमज़ोर तबका है वह सुरक्षित रहे। क्यों? क्योंकि भाई आप जब अर्थव्यवस्था को बढ़ाओगे तब क्या होगा, गतिविधियां बढ़ेगी, पब्लिक ट्रांसपोर्ट बढ़ेगा, आप अगर हर चीज़ को खोलोगे, जो जो चीज़ें आपने बंद कर रखी थी, तो लोगों की भागीदारी बढ़ेगी, लोगों की भागीदारी बढ़ेगी तो भीड़ भाड़ बढ़ेगी, और भीड़ भाड़ बढ़ेगी तो कोरोना वायरस बढ़ने का खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो इन सब चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। आगे देखते हैं, India's fifth round of unlock regulations for October, कि भाई ये जो अनलॉक की प्रक्रिया भारत में जो चल रही है ना लॉकडाउन को हटाने की, ये इसका पांचवा चरण है। इंडियाज फिफ्थ राउंड का मतलब पांचवा चरण है ऑफ अनलॉक रेगुलेशंस। रेगुलेशंस का मतलब है कि भाई ये नियम, कि भाई इन नियमों का, इन इंस्ट्रक्शंस का पालन करते हुए लॉकडाउन को खोला जाएगा। फॉर अक्टूबर है ना, तो अक्टूबर के लिए जारी किए गए हैं कुछ रेगुलेशंस, कुछ नियम कानून कि भाई इन इंस्ट्रक्शंस का पालन करते हुए लॉकडाउन को कुछ जगहों पे फिर से जो है हटाया जा रहा है।
अलाउइंग, अलाउइंग का मतलब है परमिशन देते हुए, अब फर्दर कि भाई और आगे आप ये कर सकते हो। एक्सपेंशन का मतलब है विस्तार करना और बढ़ा देना, ऑफ पब्लिक एक्टिविटी। तो ये जो लॉकडाउन खोला गया है पांचवें चरण के दौरान, ये जो लॉकडाउन को हटाया गया है, तो इसमें परमिशन दी गई है ना, और आगे विस्तार किया गया है किसका, पब्लिक एक्टिविटी का, कि भाई जो सार्वजनिक गतिविधियां हैं मेनली खास करके इन एजुकेशन के क्षेत्र में, एंटरटेनमेंट के क्षेत्र में है, एंड बिजनेस कॉन्फ्रेंसेस। कॉन्फ्रेंस का मतलब होता है मीटिंग, कि भाई व्यापार से संबंधित जो मीटिंग्स हैं, इंटरटेनमेंट है, मूवीज़ है, सिनेमा थिएटर है, इसके अलावा एजुकेशन क्षेत्र है, इन सब क्षेत्रों को क्या किया गया है, थोड़ा सा विस्तार दिया गया है कि भाई इनको थोड़ा थोड़ा और खोला गया है। तो ये जो डिसीजन है इंडियाज फिफ्थ राउंड, कि भाई ये जो पांचवा भारत का ये जो राउंड है, इस राउंड के लिए आया, यहाँ पे ये कम से ना ध्यान देना, ये है हमारा सब्जेक्ट और ये है इसकी वर्ब, कि भाई ये जो पांचवा राउंड है एक ऐसे समय पे आया है, एक ऐसे समय पे आता है at a time when COVID nineteen transmission, जब कि कोविड नाइन्टीन का जो संक्रमण है, है ना, ट्रांसमिशन का मतलब हो गया संक्रमण, is steady in many cities. Steady का मतलब है कंटिन्यू, लगातार, जब कोई चीज़ लगातार बनी रहती है ना उसको कहा जाता है स्टीडी। सुना होगा आपने slow and steady wins the race, कि भाई धीरे धीरे और लगातार चलने वाला रेस जीतता है। तो ये एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई कई शहर हैं उनमें लगातार कोविड नाइन्टीन का संक्रमण बढ़ता जा रहा है और ऐसे समय में भारत का पांचवा अनलॉक का राउंड आया है। आगे देखते हैं, नेशनली, राष्ट्रीय रूप से अगर हम बात करें दो, यद्यपि the new infection being added every day, कि भाई कोरोना वायरस के जो नए संक्रमण के केसेस हैं ना, बीइंग जो कि हो रहे हैं, क्या हो रहे हैं, एडेड एवरी डे, यानी कि कोरोना वायरस के केस जो कि प्रतिदिन लगातार जुड़ते जा रहे हैं। एट अबाउट, अबाउट का मतलब है लगभग सिक्सटी थाउजेंड, कि आप ये कह सकते हो कि भाई साठ हज़ार की दर से, यानी कि भारत में रोज़ साठ हज़ार कोरोना वायरस के संक्रमण के नए केस हमारे सामने आ रहे हैं। तो ये क्या दिखाते हैं कोरोना वायरस के जो बढ़ता हुआ फिगर है, ये जो आंकड़े क्या दिखाते हैं, represent a decline in recent days. तो एडिटोरियल कहना चाहता है कि भाई ठीक है कि न्यू इन्फेक्शन जो है लगातार बढ़ते जा रहे हैं ना, हर दिन जो है लगभग साठ हज़ार नए केस हमें देखने को मिल रहा है, लेकिन फिर भी represent a decline in recent days. हम ये कह सकते हैं इन आंकड़ों को देखते हुए कि भाई ये जो अभी हाल ही के दिन हैं इनमें कुछ कमी हमें देखने को मिली है कोरोना वायरस के संक्रमण के केसेस में। ठीक है, अभी भी कोरोना वायरस जो है लगातार बढ़ रहा है, लगातार हमें आप ये कह सकते हो कि प्रतिदिन जो है साठ हज़ार से भी ज़्यादा केसेस हमें देखने को मिल रहे हैं, लेकिन फिर भी आप ये कह सकते हो कि अभी हाल ही के दिनों में कोरोना वायरस के संक्रमण में हमें कुछ कमी देखने को मिली है। As per Johns Hopkins corona virus resource centre data, अगर हम John Hopkins corona virus resource centre data की माने तो, यानी कि इसके अनुसार ये जो है ना कि भाई कोरोना वायरस के संक्रमण में के केसेस में अगर हमें कमी देखने को मिली है तो ये किस आधार पे हम कह रहे हैं, यह हम कह रहे हैं John Hopkins corona virus resource centre के आंकड़ों के आधार पर, उसके डेटा के आधार पर। आगे देखते हैं, द स्ट्रिंजेंट, स्ट्रिंजेंट का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा कठोर, बहुत ही ज़्यादा सख्त। The stringent March April lockdown, कि भाई मार्च और अप्रैल के महीने में जो बहुत ही कठोर हम लॉकडाउन हमने लगाया था। And the subsequent measures, subsequent का मतलब होता है फॉलोइंग, और बाद में, कि पहले तो हमने क्या किया कि मार्च और अप्रैल में बहुत ही कठोर लॉकडाउन लगाया, उसके बाद में सब्सिक्वेंट यानी बाद में हमने क्या किया, कुछ उपाय किए। मेजर्स का मतलब होता है उपाय। टू अनलॉक द इकोनॉमी, अर्थव्यवस्था को खोलने के उपाय हमने बाद में अपनाए कि भाई पहले तो क्या किया, मार्च अप्रैल में ज़बरदस्त कठोर लॉकडाउन हमने लगाया और उसके बाद में हमने क्या किया, कुछ उपाय किए जिनके तहत हमने अर्थव्यवस्था को खोलने का प्रयास किया। To unlock the economy, to prevent, ताकि रोक सकें। टू प्रिवेंट का मतलब है रोकने के लिए, किस चीज़ को रोकने के लिए। एन इक्वली डेबिलिटेटिंग, डेबिलिटेटिंग का मतलब होता है कमज़ोर करने वाला, क्राइसिस का मतलब है संकट। टू लाइवलीहुड्स, लाइवलीहुड्स का मतलब होता है आजीविका। तो एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई पहले तो हमने क्या किया, मार्च और अप्रैल में ज़बरदस्त लॉकडाउन लगाया, लेकिन उसके बाद में हमें क्या करना पड़ा, कुछ ऐसे उपाय करने पड़े जिसके तहत हमारी अर्थव्यवस्था को खोला जा सके। क्यों? क्योंकि लॉकडाउन लगाने से कोरोना वायरस से बचने में तो मदद मिली, लेकिन अर्थव्यवस्था का संकट पैदा हो गया, लोग जो है अपनी आजीविका चलाने में अक्षम हो गए, है ना, लोगों को आजीविका चलाने में दिक्कत, दिक्कत हो रही थी। तो एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई ये एक दूसरा संकट क्रिएट हो गया हमारे सामने। क्राइसिस का मतलब होता है संकट। तो हमने इकोनॉमी को खोला रोकने के लिए, किस चीज़ को रोकने के लिए, लाइवलीहुड के संकट को रोकने के लिए, है ना, लोगों का आजीविका के संकट को रोकने के लिए। और ये जो आजीविका का संकट है ना, यह भी हमारी अर्थव्यवस्था को कमज़ोर करने वाला है, टोटली हमें कमज़ोर करने वाला है। कोरोना वायरस तो कमज़ोर करने वाला था ही, लेकिन कोरोना वायरस के चलते हमने अर्थव्यवस्था को बंद कर दिया। अर्थव्यवस्था के बंद कर देने से लोगों की आजीविका पर जो है संकट आ गया। तो ये एक दूसरा संकट क्रिएट हो गया जो कि बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर करने वाला था। तो इसको रोकने के लिए फिर हमें क्या करना पड़ा, अर्थव्यवस्था को खोलना पड़ा। तो इनके चलते हुआ क्या, have made India an uncommon case study. इन दोनों बातों को अगर हम ध्यान में रखें तो इनके चलते हम ये कह सकते हैं कि भाई पहले आपने लॉकडाउन लगाया फिर खोला, है ना, तो इनके चलते भारत जो है एक अनकॉमन केस स्टडी, कि भारत जो है एक मतलब अनकॉमन मतलब बहुत ही अजीब एक केस स्टडी है हमारे सामने। भारत की अगर हम इस पूरे के पूरे माहौल का निरीक्षण करें, इस पूरे घटनाक्रम पे नज़र डालें, तो बहुत ही एक सामान्य बात नहीं है ये। The decision to allow states to consider reopening, the decision to allow states, कि भाई केंद्र सरकार ने डिसीजन लिया है, क्या डिसीजन लिया है, टू अलाउ, अनुमति देना विभिन्न राज्यों को, यानी कि केंद्र सरकार का डिसीजन जिसके तहत विभिन्न राज्यों को अनुमति देने की बात केंद्र सरकार ने की है। टू कंसीडर, टू कंसीडर का मतलब होता है विचार करना। भाई जैसे आप देखो इस परिस्थिति को देखो, आप इसके ऊपर विचार करो, है ना, इस परिस्थिति के प्रत्येक पहलुओं को अपने ध्यान में लो, उसे कहा जाता है कंसीडर करना। टू कंसीडर रीओपनिंग का मतलब है कि क्या भाई हम दोबारा खोल सकते हैं स्कूल्स को, कोचिंग सेंटर्स को आफ्टर अक्टूबर 15, है ना, किन लोगों के लिए, उन स्टूडेंट्स के लिए हु विश, जिनकी इच्छा है टू ऑप्शनली अटेंड, जो ऐच्छिक रूप से अटेंड करना चाहते हैं, कोई दबाव नहीं है। ऑप्शनली का मतलब होता है ऐच्छिक रूप से, आपकी इच्छा है, कोई दबाव नहीं है, टू ऑप्शनली अटेंड।
Will prove a difficult one. तो एडिटर अब देखो यहाँ पे क्या आया है कि भाई ये जो डिसीजन केंद्र सरकार ने लिया है जिसके तहत विभिन्न राज्यों को अलाउ किया गया है कि वे इस बात पर सोच विचार कर सकते हैं कि क्या स्कूल्स और कोचिंग सेंटर्स जो हैं उन्हें रीओपन किया जाए 15 अक्टूबर के बाद में, खास करके उन स्टूडेंट्स के लिए जो कि ऐच्छिक रूप से स्कूल में आना चाहते हैं। तो ये जो डिसीजन है ना, ये डिसीजन जो है will prove a difficult one, यह डिसीजन जो है एक बहुत ही बहुत ही कठिन डिसीजन साबित होगा। क्यों? कंसीडरिंग, इन बातों को ध्यान में रखते हुए। भाई ये डिसीजन एक कठिन डिसीजन क्यों साबित होगा? इन बातों को ध्यान में रखते हुए। किन बातों को ध्यान में रखते हुए? New research evidence based on, कि भाई नई रिसर्च के माध्यम से जो प्रमाण हमारे सामने आए हैं, है ना, वे प्रमाण किस बात पे आधारित हैं? Data from Tamil Nadu and Andhra Pradesh, कि भाई तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के से जो आंकड़े हमारे पास आए हैं वे आंकड़े इस ओर इशारा करते हैं। पॉइंटिंग टू मतलब है इशारा करते हुए, pointing to high prevalence, prevalence का मतलब होता है व्यापकता, है ना, मौजूद होना किसी चीज़ का, है ना। High prevalence of infection among children who were contacts of virus cases in the same age group. तो एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई ये जो डिसीजन हमने लिया है कि भाई राज्यों को अलाउ किया गया है कि वे चाहें तो स्कूल और कॉलेज कोचिंग सेंटर्स को खोल सकते हैं उन विद्यार्थियों के लिए जो कि स्वैच्छिक रूप से कोचिंग में आना चाहते हैं या स्कूल में आना चाहते हैं, उनके लिए खोला जा सकता है। तो ये जो डिसीजन है ये बहुत ही कठिन डिसीजन साबित होगा। क्यों? इन बातों को ध्यान में रखते हुए। किन बातों को ध्यान में रखते हुए? कि नई रिसर्च के माध्यम से हमारे सामने ये प्रमाण आए हैं बेस्ड ऑन डेटा कि भाई तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश से जो आंकड़े हमें प्राप्त हुए हैं वे इस बात की ओर इशारा करते हैं हाई प्रिवेलेंस ऑफ इन्फेक्शन, कि भाई ये जो कोरोना वायरस का संक्रमण है ना ये बहुत ज़्यादा देखा गया। प्रिवेलेंस का मतलब है इसकी मौजूदगी बहुत ज़्यादा देखी गई। किन लोगों में? उन बच्चों में, अमोंग चिल्ड्रन, उन बच्चों में who were contacts of virus cases in the same age group, कि भाई सेम एज ग्रुप, कि भाई एक ही उम्र के जो बच्चे थे ना उनमें ज़्यादा से ज़्यादा कोरोना वायरस पाया गया है ना, कोरोना वायरस के कॉन्टैक्ट्स उनमें ज़्यादा से ज़्यादा पाए गए एक ही एज ग्रुप के बच्चों में। तो इससे क्या पता चलता है? इससे ये पता चलता है कि भाई अगर एक ही जगह बच्चे इकट्ठे हो रहे हैं जैसे स्कूल में या कॉलेज में, तो वहाँ पर कोरोना वायरस फैलने का ज़्यादा खतरा है। स्लोइंग कम्युनिटी स्प्रेड, स्लोइंग का मतलब धीरे करना, कम्युनिटी स्प्रेड, कम्युनिटी का मतलब हो गया समुदाय, कम्युनिटी और स्प्रेड का मतलब हो गया फैलाव। तो कम्युनिटी स्प्रेड का मतलब हुआ कि भाई ये जो कोरोना वायरस एक समाज के स्तर पर फैलता है ना, एक बड़े स्तर पर फैलता है, तो उसे हम कहते हैं community spread. Is bound, bound का मतलब होता है बाध्यकारी होना, to become more complicated. Slowing community spread is bound to become more complicated. Complicated का मतलब होता है जटिल। तो एडिटोरियल क्या बात करता है कि भाई स्लोइंग कम्युनिटी स्प्रेड, कि एक समुदाय के रूप में ये जो कोरोना वायरस फैल रहा है इसे धीरे करना है ना, कि अगर हम तो हम क्या चाहते हैं, हम ये चाहते हैं कि भाई जो कम्युनिटी स्प्रेड है कोरोना का, कोरोना वायरस का, ये कम हो जाए। एडिटोरियल कह रहा है is bound to become more complicated. तो एडिटोरियल कह रहा है कि भाई ये जो नया डिसीजन हम लेने जा रहे हैं ना, इसके माध्यम से क्या होगा, इसके माध्यम से जरूर ऐसा होगा। बाउंड टू मतलब है बाध्यकारी, है ना, कि भाई ये जरूर होगा। Become more complicated, more complicated का मतलब है कि हम तो कोरोना वायरस के केसेस को कम करना चाह रहे हैं, लेकिन जो कोरोना वायरस का मामला है ना और ज़्यादा उलझ जाएगा, ये एडिटोरियल कहना चाह रहा है। सिंस क्यों, governments blame careless attitudes for continued transmission. भाई सरकारें जो है, विभिन्न सरकारें, राज्य सरकारें, केंद्र सरकारें, ये दोष लगाती हैं किन के ऊपर, केयरलेस एटीट्यूड। केयरलेस एटीट्यूड का मतलब है लापरवाही से भरा हुआ आपका जो आचरण होता है ना, उसे कहा जाता है careless attitude for continued transmission. कि भाई लगातार ट्रांसमिशन, ट्रांसमिशन का मतलब हो गया संक्रमण, कि भाई लगातार कोरोना वायरस का जो संक्रमण जारी है उसके लिए विभिन्न सरकार जो है वह लापरवाही पूर्ण रवैये को दोषी मानती है, खास करके केरल में और तमिलनाडु में। ये एडिटोरियल जो है यहाँ तक बात करना चाह रहा है। तो यही एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई ये जो हम स्लो करना चाहते हैं ना कोरोना वायरस के फैलाव को, तो स्लो तो नहीं होगा ये, जबकि बाउंड टू, बाउंड टू का मतलब है ऐसा हो जाएगा, बाध्यकारी हो जाएगा कि भाई ये जो कोरोना वायरस का फैलाव है और भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड बन जाएगा। क्यों? क्योंकि हम यह देखते हैं कि भाई विभिन्न सरकारें जो है एक तरीके से विभिन्न लोगों पर दोष लगा रही हैं कि लोग बाग जो है ना वह केयरलेस रवैया अपना रहे हैं ना, लोग बाग जो है लापरवाही पूर्ण रवैया अपना रहे हैं कोरोना वायरस के प्रति, है ना, खास करके, खास करके नोटेबली यानी उल्लेखनीय रूप से, खास करके केरला एंड तमिलनाडु में। वाइल, अब ये वाइल से सेंटेंस जब शुरू होता है ना तो क्या है इसमें दो सेंटेंस जुड़े हुए होते हैं, यानी कि वाइल का मतलब होता है जबकि, एक और तो ये बात है और दूसरी ओर ये बात है। तो while essential movement for economic reasons, कि भाई आर्थिक कारणों के चलते जो है कुछ गतिविधियां करना भी जरूरी है। इसेंशियल का मतलब है आवश्यक, मूवमेंट का मतलब है कि भाई कुछ कदम उठाने जरूरी है, कुछ गतिविधियां करनी जरूरी है। तो while essential movement for economic reasons including जैसे कि यूज़ ऑफ पब्लिक ट्रांसपोर्ट, कि भाई सार्वजनिक यातायात का प्रयोग करना, इज अनअवॉइडेबल, इससे बचा नहीं जा सकता। अनअवॉइडेबल का मतलब है जिससे बच न, जिससे बचा न जा सके। तो एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई while essential movement for economic reasons, कि भाई आर्थिक कारणों के चलते कुछ कदम उठाने जरूरी हैं, जैसे कि भाई पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, सार्वजनिक यातायात है, इससे आप बच नहीं सकते, ये, ये आपको अलाउ करना ही पड़ेगा। Indifference towards safe public behaviour, indifference का मतलब होता है उपेक्षा, कि भाई जब आपका व्यवहार किसी भी चीज़ के प्रति उपेक्षापूर्ण होता है ना तो उसे कहा जाता है इंडिफरेंस।
टुवार्ड्स का मतलब है की ओर। Indifference towards safe public behaviour is extracting a heavy social cost. देखो एक्सट्रैक्ट का मतलब क्या होता है? एक्सट्रैक्ट का मतलब होता है निकालना। जैसे कि ज़मीन से आप कोई खनिज निकालते हो उसको क्या कहा जाता है? एक्सट्रैक्ट। यहाँ पे एक्सट्रैक्ट का मतलब है लाना, Extracting a heavy social cost. तो एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई ठीक है, मानते हैं हम कि अर्थव्यवस्था के लिए कुछ काम है जो कि आपको करने ही पड़ेंगे, उनसे तो आप नहीं बच सकते। जैसे पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, ये तो आपको करना ही पड़ेगा, इसे तो आपको खोलना ही पड़ेगा। लेकिन एडिटोरियल बात करना चाहता है कि भाई ये जो हमारा उपेक्षापूर्ण रवैया है ना, किस चीज़ के प्रति, सेफ पब्लिक बिहेवियर, कि हम सार्वजनिक रूप से जो हमें आचरण करना चाहिए, जैसे कि मास्क पहनना है, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना है, तो ये जो हमारा व्यवहार है इसके प्रति जो लापरवाही हम दिखा रहे हैं ना, यह ला रही है, इसकी हमें जो है एक भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। एक्सट्रैक्टिंग का मतलब है लाना, अ हैवी सोशल कॉस्ट है ना, कि ये जो हमारा लापरवाही पूर्ण रवैया है इसकी हमें भारी सामाजिक कीमत चुकानी पड़ेगी, है ना, ये एडिटोरियल कहना चाह रहा है। Even in the face of, in the face of का मतलब होता है के चलते, इवन का मतलब है यहाँ तक कि, इन द फेस ऑफ का मतलब है के कारण, के चलते, के फलस्वरूप। Even in the face of a deadly का मतलब है घातक, पेंडेमिक, पेंडेमिक का मतलब है वैश्विक महामारी, है ना, यहाँ पे कोरोना वायरस के लिए कहा गया है pandemic. Even in the face of a deadly pandemic, कि भाई यहाँ तक कि ये जो कोरोना वायरस है, है ना, घातक कोरोना वायरस है, इसके चलते, है ना, इसके चलते या इसके फलस्वरूप governments are taking a benign view of recalcitrant people. Governments है ना, कि विभिन्न जो सरकारें हैं are taking a benign view. Benign का मतलब होता है काइंड एंड प्लेजेंट, का मतलब एक तरीके से उदार रवैया अपनाना किसी के प्रति, है ना, एक तरीके से नरमी बरतना, सख्ती ना दिखाना, उसे कहा जाता है benign. Are taking a benign view of recalcitrant का मतलब होता है अड़ियल, जो बहुत ही ज़्यादा जिद्दी होता है ना, बहुत ही ज़्यादा उद्दंड होता है, बहुत ही ज़्यादा अड़ियल होता है, उसे कहा जाता है recalcitrant people who do not wear mask. तो सरकारें क्या कर रही हैं ज़्यादातर जगह पे, वे लोग जो कि बहुत ही अड़ियलपन दिखाते हैं, यानी कि ऐसे कई लोग हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा उद्दंड हैं, बहुत ही ज़्यादा जिद्दी हैं, वे मास्क नहीं पहन रहे हैं, तो सरकार क्या कर रही है, उनके प्रति भी जो है उदार रवैया अपना रही है ना, जबकि सरकार को करना नहीं चाहिए ऐसा। क्यों? Even in the face of a deadly pandemic, कि मतलब कि ये जो कोरोना वायरस है इतनी घातक है, इसके फलस्वरूप भी सरकार जो है उन उद्दंड लोगों के खिलाफ जो कि मास्क नहीं पहन रहे हैं, उनके खिलाफ भी सरकार जो है एक उदार रवैया अपना रही है ना। इवन ऑन, यहाँ तक कि even on buses and trains, है ना, कि भाई ऐसे लोग जो कि मास्क नहीं पहन रहे, कहाँ पर, यहाँ तक कि बसों में भी नहीं पहन रहे, ट्रेन्स में भी नहीं पहन रहे, कम से कम यहाँ तो पहनो, यहाँ तो बहुत जरूरी है। स्पिट इन पब्लिक, स्पिट का मतलब होता है थूकना, है ना, स्पिट इन पब्लिक का मतलब है कि भाई ऐसे लोग जो सार्वजनिक रूप से थूकते हैं चाहे जहाँ, है ना।
एंड क्राउड कमर्शियल लोकेशंस, और ये लोग क्या करते हैं, भीड़ भाड़ कर देते हैं। यहाँ पे क्राउड का मतलब है और ज़्यादा भीड़ इकट्ठी कर देना। कमर्शियल लोकेशंस कि भाई जो व्यापारिक स्थान है उन व्यापारिक स्थानों पर लोग क्या करते हैं, एक तरीके से इकट्ठे हो जाते हैं, भीड़ बना देते हैं, है ना, सार्वजनिक जगहों पे थूक रहे हैं, बस और ट्रेन में मास्क नहीं पहन रहे हैं। तो सरकार इन लोगों, ये जो अड़ियल लोग हैं ना, इनके खिलाफ भी जो है सरकार एक उदार रवैया अपना रही है, जो कि ठीक नहीं है। During the monsoon and winter months, कि भाई वर्षा के और ये सर्दी के महीनों की अगर हम बात करें, है ना, एंड द फेस्टिव सीजन, और ये फेस्टिवल का सीजन शुरू हो चुका है, इस दौरान अगर हम बात करें, पोलाइट है ना, एक तरीके से विनम्र तरीके से, परसुएसिव का मतलब होता है किसी को राजी करना, है ना, किसी को मना लेना। परसुएसिव इन्फोर्समेंट का मतलब होता है लागू करना किसी चीज़ को। वुड बी जरूरी होगा, इसेंशियल, इसेंशियल का मतलब है जरूरी होगा, वुड बी इसेंशियल का मतलब है ऐसा जरूरी होगा टू रिड्यूस इन्फेक्शन रेट्स, कि भाई कोरोना वायरस के संक्रमण की जो रेट है ना, कोरोना वायरस की जो इन्फेक्शन की रेट है, उसे कम करने के लिए यह बहुत ज़रूरी होगा। क्या बहुत ज़रूरी होगा कि हम क्या करें कि भाई विंटर मंथ्स के दौरान, मानसून सीजन के दौरान और फेस्टिवल सीजन के दौरान लोगों से जो है पोलाइट तरीके से उन्हें राजी करें, है ना। परसुएसिव का मतलब होता है ऐसा एक्शन जिसमें आप किसी को राजी करते हो, किसी को फुसलाते हो, किसी को मनाते हो, है ना। तो लोगों को राजी करते हुए जो है कोरोना वायरस के चलते जो भी रेस्ट्रिक्शंस हम लागू करना चाहते हैं ना, तो लोगों को धीरे धीरे उसके लिए राजी किया जाए ना, और ये जरूरी होगा अगर हम कोरोना वायरस की इन्फेक्शन रेट को कम करना चाहते हैं तो। Among the relaxation, relaxation measures in the October unlock phase is, अब यहाँ पे इज किसके लिए आया है, देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, among the relaxation measures. Relaxation का मतलब हो गया एक तरीके से छूट देना, राहत प्रदान करना, मेजर्स का मतलब है उपाय। Among the relaxation measures in October unlock phase, कि भाई अक्टूबर के मंथ में ये जो अनलॉक का जो चरण है, फेज का मतलब हो गया अवधि या फिर चरण, कि भाई ये जो अक्टूबर मंथ का कोरोना वायरस के चलते जो लॉकडाउन हमने लगाया था, इस लॉकडाउन को अनलॉक करने का जो चरण है, इसमें हमने जो जो उपाय उठाए उनमें से एक उपाय की अगर हम बात करें ना, तो उन उपायों में से एक उपाय क्या है, इज परमिशन फॉर सिनेमास। उसमें परमिशन दी गई है, अलाउ किया गया है जो विभिन्न सिनेमा है, मल्टीप्लेक्सेस हैं, to open at 50% capacity, कि भाई सिनेमा और ये जो मल्टीप्लेक्स है ना, ये अपने आप को खोल सकते हैं, लेकिन 50% कैपेसिटी के साथ। भाई जैसे कोई सिनेमा हॉल है, उसमें जो कैपेसिटी है ना, उस कैपेसिटी के आधे लोग आप बैठा सकते हो, ऐसी परमिशन इस फेज में दी गई है। बट द रिस्क सराउंडिंग, लेकिन ये जो परमिशन दी गई है ना, इसके चलते रिस्क बनी हुई है, खतरा बना हुआ है ना, खतरे ने घेरा हुआ है। सराउंडिंग का मतलब है घेरते हुए। But the risk surrounding enclosed spaces, enclosed का मतलब होता है चारों तरफ से बंद, है ना। एनक्लोज्ड स्पेसेस का मतलब, स्पेस का मतलब हो गया स्थान, ऐसे क्षेत्र जो कि चारों तरफ से बंद होते हैं उन्हें कहा जाता है enclosed space. But the risk surrounding enclosed space and transmission, transmission का मतलब है कोरोना वायरस का संक्रमण, है ना, संचरण, from asymptomatic, asymptomatic individual, individual का मतलब हो गया कोई भी व्यक्ति, असिम्प्टोमेटिक असिम्टोमेटिक का मतलब हो गया ऐसा व्यक्ति जो कोरोना वायरस से संक्रमित है और उसमें कोरोना वायरस के लक्षण नजर नहीं आ रहे, उसे कहा जाता है असिम्टोमेटिक इंडिविजुअल। इज रियल, तो यहाँ पे ये इज किसके लिए आया? यहाँ पे ये इज आया है रिस्क के लिए, ध्यान देना, यहाँ पे इज आया रिस्क के लिए। एडिटोरियल कह रहा है कि भाई ठीक है, सरकार ने कई परमिशनें दी हैं, कई परमिशन सरकार ने दी हैं इस, इस अवधि के दौरान, और ये जो हमने अनलॉक किया है, तो उस परमिशंस में एक परमिशन जो है वो ये है कि सिनेमा और मल्टीप्लेक्सेस जो है वह 50% कैपेसिटी के साथ खोले जा सकते हैं। लेकिन एडिटोरियल बात करता है कि भाई रिस्क बना रिस्क बनी हुई है, खतरा बना हुआ है। क्या खतरा बना हुआ है? Surrounding enclosed spaces and transmission, कि भाई फ्रॉम असिम्टोमेटिक इंडिविजुअल, कि भाई ऐसे इंडिविजुअल, ऐसे व्यक्ति जिनमें कि कोरोना वायरस के लक्षण नहीं हैं, उनके माध्यम से कोरोना वायरस का संचरण, कोरोना वायरस का संक्रमण हो सकता है बंद जगह में। तो ये जो रिस्क है ना, यह रिस्क वास्तविक है, इज रियल। आगे देखते हैं, viewed against the enhanced risk of environments where masks are removed for eating and drinking. Viewed against the enhanced, कि अगर हम इस पृष्ठभूमि को मद्देनजर रखते हुए बात करें, व्यूड अगेंस्ट का मतलब है कि भाई अगर हम इस पृष्ठभूमि को मद्देनजर रखते हुए बात करें, कौन सी पृष्ठभूमि को? द इनहेंस्ड का मतलब है, इनहेंस्ड का मतलब है बढ़ी हुई, इनहेंस का मतलब होता है बढ़ा देना किसी चीज को, इनहेंस्ड का मतलब है बढ़ी हुई, इनहेंस्ड रिस्क खतरा, जोखिम, ऑफ एनवायरमेंट्स वेयर, कि भाई ऐसे वातावरण की अगर हम बात करें, कौन, कौन से वातावरण की, जहां पर कि मास्क आर रिमूव्ड, कि भाई ऐसे वातावरण की हम बात करें जहां पे मास्क को हटाया जाता है खाने के पर्पज़ के लिए, है ना, ईटिंग एंड ड्रिंकिंग, कि भाई जैसे होटल हो गए आपके, है ना, कि जहाँ मतलब ऐसे वातावरण की अगर हम बात करें जहाँ पर खाने के पर्पज़ से या पीने के पर्पज़ से कोरोना वायरस का ये जो मास्क है, इस मास्क को हटाया जाता है ना, तो वहाँ पे क्या है, या ये जैसे सिनेमा है या फिर रेस्टोरेंट है, ये ऐसे स्थान है जहाँ पे आपको मास्क हटाना पड़ता है ना, ईटिंग पर्पज़ के लिए या फिर ड्रिंकिंग पर्पज़ के लिए। तो यहाँ पे रिस्क बढ़ जाती है, खतरा बढ़ जाता है, कोरोना वायरस के संक्रमण का खतरा बढ़ जाता है। तो these entertainment options may not have wide appeal. तो एडिटोरियल क्या कहना चाह रहा है कि ठीक है भाई, सरकार ने तो ये जो रेस्टोरेंट्स है और सिनेमास है इनको खोलने की परमिशन दे दी, लेकिन एडिटोरियल कहना चाहता है कि दीज इंटरटेनमेंट ऑप्शंस, कि भाई ये जो एंटरटेनमेंट के विकल्प हैं, may not have wide appeal, तो इस बात की संभावना बनती है, वाइड अपील होने का मतलब होता है व्यापक रूप से लोगों को पसंद आना, उसे कहा जाता है वाइड अपील। तो एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई यहाँ पे जो है ज़्यादातर लोगों को मास्क हटाना पड़ता है, तो हो सकता है पब्लिक स्वयं ही एहतियात बरते और ऐसे स्थानों पर जाने से बचे, है ना, इस बात की संभावना बनती है। May not have wide appeal, कि सरकार ने परमिशन दे दी लेकिन फिर भी हो सकता है कि लोगों को यह डिसीजन अपील ना करे, है ना, लोग बाग जो है मल्टीप्लेक्सेस में ना जाएं, सिनेमा हॉल में ना जाएं, ऐसा हो सकता है।
In the pre vaccine phase, pre vaccine phase का मतलब है उस अवधि के दौरान जब तक vaccine नहीं आई है। प्री vaccine का मतलब है vaccine आने के पहले का जो दौर है ना, उसे कहा गया है pre vaccine phase. While the economy shifts gear in the activity phase, अब देखो फिर वाइल से सेंटेंस जुड़ा हुआ है तो मतलब दो बातें हम यहाँ पे करेंगे वाइल से, है ना, तो यहाँ तक। While the economy shifts gears in the activity phase, कि भाई एक और तो हम क्या देखते हैं कि हमारे ये जो गतिविधि है ना, फेज का मतलब हो गया चरण या फिर अवधि, कि हमारी जो गतिविधि, हमारी जो गतिविधियां है ना, उसमें क्या करने जा रहे हैं हम, एक तरीके से गेयर, एक अर्थव्यवस्था का गेयर बदल रहे हैं। अर्थव्यवस्था का गेयर बदल रहे से मतलब है कि और ज़्यादा आर्थिक गतिविधियों को धीरे धीरे हम जो है एक तरीके से एक्टिवेट कर रहे हैं ना, उन्हें ऑपरेट कर रहे हैं। द सेंटर शुड बी, तो एक और तो हमारा ये कदम है कि हम आर्थिक गतिविधियों को ज़्यादा से ज़्यादा अंजाम देने की कोशिश कर रहे हैं, तो दूसरी ओर the centre should be focusing, केंद्र सरकार को इस बात पे फोकस करना चाहिए ना, यानी कि केंद्र सरकार का फोकस इस बात पे बना रहना चाहिए। किस बात पर? ऑन इम्प्रूविंग, सुधार करने पर। किस चीज़ को इम्प्रूव करने पर? द अंडरस्टैंडिंग का मतलब है समझ, of the health impacts of COVID nineteen. सरकार को लगातार इस बात के प्रयास जारी रखने चाहिए कि भाई ये जो कोविड नाइन्टीन है, ये जो बीमारी है, इसके प्रभाव है ना लोगों पर, लोगों की हेल्थ जो है उसके ऊपर इसके क्या प्रभाव पड़ रहे हैं, उसको लगातार समझते रहना चाहिए। डिसअपॉइंटिंगली, निराशाजनक रूप से अगर हम बात करें ना, वाइल जबकि इट हैज़ एम्फेसाइज, कि भाई सरकार ने इस बात पर जोर दिया है, एम्फेसाइज का मतलब है जोर देना, कि डिसअपॉइंटिंगली का मतलब है डिसअपॉइंटिंगली यानी निराशाजनक रूप से अगर हम कहें, वाइल जबकि एक और अगर हम देखते हैं कि सरकार ने जो है इस बात पर जोर दिया है, किस बात पर? मैसिव रिकवरी रेट्स, मैसिव का मतलब होता है जबरदस्त, है ना, recovery rates from the infection. भाई सरकार बार बार इस बात को कह रही है कि कोरोना वायरस के जो इन्फेक्शन है उनमें जो रिकवरी रेट है वो बहुत ज़्यादा है, है ना, कि भाई ज़बरदस्त रिकवरी रेट भारत में हमें कोरोना वायरस की देखने को मिल रही है। इस बात पर सरकार लगातार जोर दे रही है, लेकिन सरकार इस बात पर फेल हो गई है, इट हैज़ फेल्ड। किस बात को लेकर सरकार फेल हो गई है? टू स्टैंडर्डाइज टेस्टिंग, कि भाई सरकार जो है ना टेस्टिंग को, टेस्टिंग को क्या करे, स्टैंडर्डाइज करे। टेस्टिंग को स्टैंडर्डाइज करने का मतलब है कि भाई व्यापक रूप से सभी लोगों के लिए टेस्टिंग को जो है सुलभ बनाया जाए और उपलब्ध बनाया जाए। सरकार इस बात में नाकामयाब रही है। एंड रिपोर्टिंग मेथड्स, और ये जो कोरोना वायरस के केसेस की जो रिपोर्टिंग की जा रही है ना, उस तरीके में भी सरकार को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। यानी कि कोरोना वायरस की रिपोर्टिंग भारत में ठीक तरह से विभिन्न सरकारों के द्वारा नहीं की जा रही है। And reporting methods among states, की विभिन्न राज्यों के बीच में ये जो कोरोना वायरस की जो रिपोर्टिंग की जा रही है ना, ये रिपोर्टिंग बिल्कुल ठीक तरह से नहीं हो रही है। तो इसके चलते कोरोना वायरस के वास्तविक आंकड़े हमारे पास उपलब्ध नहीं हो पा रहे हैं।
And publish fine grained data. Fine grained data का मतलब हो गया आंकड़ा, आंकड़े। फाइन ग्रेन्ड का मतलब होता है बिल्कुल डिटेल में। भाई जब हम कहते हैं ना कि भाई मुझे फाइन ग्रेन्ड analysis चाहिए, मुझे फाइन ग्रेन्ड डेटा चाहिए, इसका मतलब है कि मैं ऐसे आंकड़े चाहता हूँ जो कि बिल्कुल गहराई में हो, जो बिल्कुल डिटेल में बात करें ना, उनको कहा जाता है फाइन ग्रेन्ड का मतलब बिल्कुल डिटेल में। And publish fine grained data on types of test carried out. Carry out का मतलब होता है किसी काम को अंजाम देना इन ईच स्टेट। तो सरकार इस बात में भी फैल रही है कि भाई विभिन्न राज्यों में कौन-कौन से टेस्ट किए जा रहे हैं, उनके कंप्लीट डेटा को उपलब्ध कराने में, उनके कंप्लीट डेटा को पब्लिश करने में भी सरकार फैल रही है ना। कि भाई सरकार को चाहिए था कि विभिन्न राज्यों में जो भी कोरोना वायरस के केस हमारे सामने आ रहे हैं उनकी जो है इन डेप्थ स्टडी की जाए और उनसे संबंधित आंकड़े जो है प्रकाशित किए जाएं। एनोनिमाइज्ड पेशेंट हिस्ट्रीज, एनोनिमाइज्ड का मतलब होता है गुमनाम रखते हुए पेशेंट हिस्ट्रीज, कि विभिन्न जो मरीज हैं, है ना, उनकी हिस्ट्री को गुमनाम रखते हुए, यानी कि पेशेंट का नाम ओपन न किया जाए, सभी को पेशेंट के बारे में जानकारी न दी जाए, लेकिन आंकड़ों को तो बताया जाए कि भाई कितने आंकड़े हैं और किस रूप से लोग बाग जो है प्रभावित हो रहे हैं। पोस्ट रिकवरी स्टेटस, इसके बाद इसके अलावा सरकार को यह भी चाहिए था कि भाई सरकार ये भी बताती कि क्या कि भाई जैसे कोरोना वायरस से कोई व्यक्ति रिकवर हो गया तो फिर रिकवर होने के बाद का क्या स्टेटस है ना, उस व्यक्ति की हालत कैसी है कोरोना वायरस से रिकवर कर जाने के बाद में। फॉर कॉम्प्लिकेशंस, ऐसा तो नहीं है, कॉम्प्लिकेशंस का मतलब होता है जटिलताएं, कि भाई कोरोना वायरस से कोई व्यक्ति रिकवर कर गया, इसके बाद में कोई जटिलताएं तो नहीं देखने को मिली, कोई अन्य बीमारियां तो नहीं हो गई उसे, है ना, उसके स्वास्थ्य, उसका स्वास्थ्य कैसा है, उसे कहा जाता है post recovery status of complication and mortality. Mortality का मतलब है मृत्यु दर, है ना, और मृत्यु दर का जो है क्या आंकड़ा, एक्चुअल आंकड़ा क्या है मृत्यु दर का। तो इन सब बातों पर, इन सब मुद्दों पर सरकार फेल रही है। सरकार ने सिर्फ एक चीज, एक चीज़ पर जोर दिया है, वह जोर है कि सरकार लगातार इस चीज़ को कहती रही है कि भाई जो इन्फेक्शन, कोरोना वायरस के जो इन्फेक्शन है उनकी रिकवरी रेट जो है बहुत ज़्यादा है और बहुत अच्छी है, इस बात पर सरकार ने जोर दिया है। लेकिन बाकी जो अन्य मुद्दे हैं, है ना, इन मुद्दों पर सरकार फैल रही है, जबकि सरकार को इन मुद्दों पर भी ज़्यादा ध्यान देना चाहिए था। आगे देखते हैं कि repeated emphasis on a large number of recoveries, लगातार, है ना, लगातार जो है इस बात पर जोर देना, repeated emphasis on a large number of recoveries, a large number of recoveries, कि भाई सरकार क्या कर रही है कि बार बार जो है कितने लोग रिकवर हो गए, कितने लोग रिकवर हो गए, इसी बात पर जो है सरकार जोर दे रही है। अब एक चीज़ ध्यान देना आप कि देखो अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पे एम्फेसिस आया था, लेकिन इसके बाद में हमने ऑन प्रीपोजिशन का प्रयोग नहीं किया था। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एम्फेसिस का प्रयोग हुआ था वर्ब के रूप में। अब यहाँ पर देखो हम एम्फेसिस के साथ में ऑन प्रीपोजिशन का प्रयोग कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एम्फेसिस का प्रयोग किया जा रहा है नाउन की तरह। तो जब एम्फेसिस को हम वर्ब के रूप में इस्तेमाल करेंगे तब वहाँ ऑन नहीं लगाते ना। लेकिन ये बहुत अच्छी तरीके से ध्यान रखना, क्लोज टेस्ट में भी ये बात पूछी जाती है कई बार। लेकिन अगर हम नाउन के रूप में एम्फेसिस को यूज करेंगे तब हम इसके साथ ऑन प्रीपोजिशन का प्रयोग करेंगे। तो रिपीटेड एम्फेसिस ऑन, कि लगातार इस बात पे जोर दिया जाना। किस बात पे जोर दिया जाना? On a large number of recoveries, है ना, कि भाई सरकार जो है बार बार कह रही है कि भाई कोरोना वायरस के जो ज़्यादातर केसेस हैं वह रिकवर हो रहे हैं, रिकवर हो रहे हैं, तो इस बात पर ज़्यादा जोर देना।
Which were expected anyway. अब एडिटोरियल कह रहा है कि भाई ठीक है, कोरोना वायरस से कोई व्यक्ति संक्रमित हो गया तो ज़्यादातर के तो चांसेस बनते हैं ना कि किसी तरह से ज़्यादातर व्यक्ति तो ठीक हो ही जाएंगे। क्यों? क्योंकि भाई कोरोना वायरस की जो एक तरीके से आप कह सकते हो कि जो मॉर्टिलिटी रेट है वो कम है। तो इसके व्यक्ति एडिटोरियल ये कहना चाह रहा है कि विच वर एक्सपेक्टेड, कि भाई ऐसी उम्मीद थी उनके बारे में कि सरकार जिन लोगों के बारे में बार बार कह रही है कि रिकवर हो गए, रिकवर हो गए, तो एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई उनकी तो उम्मीद थी ही, ज़्यादातर लोगों को किसी न किसी रूप में रिकवर करना ही था। विच वर एक्सपेक्टेड एनीवे, है ना, किसी भी सूरत में उनको एक, उनको जो है एक तरीके से ऐसी उम्मीद थी कि भाई वे ठीक हो जाएंगे, ऐसा लग ही रहा था। But without the necessary caveat, editorial कहना चाह रहा है कि सरकार बार बार कह रही है, इस बात पर बार बार जोर दे रही है कि हाँ लार्ज नंबर ऑफ रिकवरीज देखी जा रही हैं, लेकिन सरकार कोई स्पेशल चेतावनी जारी नहीं कर रही। But without the necessary caveat, caveat का मतलब होता है चेतावनी, एक वार्निंग, एक तरीके की वार्निंग उसे कहा जाता है केविएट। लेकिन बिना कोई वार्निंग के जो सरकार ये बातें कर रही है ना, रिकवरी हो गई भाई, हमारी रिकवरी रेट अच्छी चल रही है और किसी किसी तरह की कोई जो है, बट विदाउट नेसेसरी केविएट है ना, बट विदाउट नेसेसरी केविएट का मतलब हुआ कि बिना किसी बिना किसी जरूरी चेतावनी के, मे बी इंकरेजिंग। तो इससे क्या हो सकता है, मे बी इससे पॉसिबिलिटी बनती है, ऐसा हो सकता है, क्या हो सकता है, एनकरेजिंग मिलियंस, इसके माध्यम से हो सकता है ऐसा हो रहा हो। क्या हो रहा हो कि मिलियंस, कि भाई लाखों की संख्या में जो लोग हैं उन्हें बढ़ावा मिल रहा हो टू लोअर देयर गार्ड, कि वे असावधान हो जाएं। लो वंस गार्ड का मतलब होता है, गार्ड का मतलब क्या होता है, सुरक्षा, कि लोग बाग जो है असावधान हो जाए, है ना। तो देखो ये किस तरह से लिखा हुआ है, इस सेंटेंस को समझने की कोशिश करना कि भाई सरकार जो लगातार जोर दे रही है इस बात पे कि रिकवरी रेट अच्छी है, रिकवरी रेट अच्छी है, है ना। तो एडिटोरियल कहना चाहता है कि भाई ठीक है वो रिकवर कर गए, अच्छी बात है, उनको किसी किसी भी हाल में रिकवर करना ही था, लेकिन सरकार को चेतावनी जारी करनी चाहिए, लोगों को, सरकार को मतलब सरकार के द्वारा लोगों को लगातार जो है चेतावनी दी जानी चाहिए कि भाई अपना ध्यान रखो, बच के रहने की ज़रूरत है, इसके अलावा आप जो है किसी भी तरह की लापरवाही न दिखाएं। इस तरह की चेतावनी भी सरकार को लगातार जारी करनी चाहिए। तो ये जो चेतावनी सरकार के द्वारा नहीं जारी की जा रही ना, इसके माध्यम से संभावना बनती है, क्या बनती है कि हो सकता है सरकार सरकार के द्वारा लाखों लोग जो है इस बात के लिए इनकरेज हो रहे हो। इनकरेज का मतलब होता है प्रोत्साहित करना, किसी को बढ़ावा देना, टू लोअर देयर गार्ड, कि भाई जो लाखों की संख्या में जो लोग हैं वे असावधान हो जाएं, ऐसा हो सकता है। इसलिए सरकार को क्या करना चाहिए कि पर्याप्त एहतियात बरतने जरूरी हैं, लोगों को जो है पर्याप्त इंस्ट्रक्शंस देने जरूरी हैं, लोगों को पर्याप्त चेतावनी जारी करना जरूरी है। Every effort to relieve the citizens fatigue over COVID nineteen should be made. Every effort, प्रत्येक प्रयास हमें करना चाहिए, टू रिलीव का मतलब है राहत प्रदान करने के लिए, सिटीजन्स फैटिग, फैटिग का मतलब है थकान, कि भाई ये जो कोरोना वायरस है ना इसके मारे पूरी पब्लिक थक चुकी है, है ना, कि भाई पूरी पब्लिक परेशान है इस कोरोना वायरस को लेकर, एक्सट्रीमली टायर्ड है। तो एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई जो भी हर संभव प्रयास हो सकता है वह प्रयास नागरिकों को कोरोना वायरस से निजात दिलाने के लिए किया जाना चाहिए, है ना। ओवर किस बात को लेकर, over COVID nineteen should be made, बनाया जाना चाहिए, शुड बी मेड, है ना।
कि भाई जो भी एफर्ट हो सकता है वो एफर्ट किया जाना चाहिए। कोरोना वायरस की ये जो थकान लोगों में आ गई है ना, है ना, कोरोना वायरस से जो लोग परेशान हो गए हैं उन्हें राहत देने के लिए जो संभव प्रयास हो सकता है वो किया जाना चाहिए। बट द गोल इज़, लेकिन हमारा जो गोल है वो क्या है, इज़ टू प्रिवेंट हेल्थ, कि हम लोगों के स्वास्थ्य को प्रिवेंट करें। प्रेजर्व, प्रेजर्व का मतलब एक तरीके से बचा के रखना, कि गोल जो है हमारा वो गोल ये होना चाहिए कि लोगों के स्वास्थ्य को बचा के रखा जाए। कब तक? अनटिल, कब तक? अब मेडिकल ब्रेक थ्रू, ब्रेक थ्रू का मतलब होता है एक बड़ी कामयाबी, एक बड़ी उपलब्धि इज मेड, कि जब तक कि मेडिकल क्षेत्र में कोरोना वायरस की vaccine संबंधी बड़ी कामयाबी हासिल नहीं हो जाती तब तक हमारा गोल होना चाहिए कि हम किसी तरह लोगों के स्वास्थ्य को बचा कर रखें।